Hello everyone, this is doctor Vandana Malviya और video में कंटिन्यू कर रहे हैं हम टॉपिक सेट्स। लास्ट video में इसी टॉपिक का कुछ इंट्रोडक्टरी पार्ट डिस्कस किया था, वही चीज को कंटिन्यू करते हैं इस video में। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले सिंबल्स इन अ सेट। जो सिंबल्स इस टॉपिक में यूज आएँगे उन सिंबल्स का मीनिंग क्या होता है वो देखें आप। सबसे पहले आप सिंबल देखें, ये जो डबल डॉट या फिर एक वर्टिकल ये लाइन, इसका मीनिंग होता है सच that. जब हम ऐसे लिखते हैं ना, डबल डॉट लगाएँ या एक ये सिंगल वर्टिकल लाइन, तो इसका मीनिंग क्या होता है सच that. ऐसे ही आप देखें ये जो सिंबल बना हुआ है इसका मीनिंग है और, और इसी सिंबल को अगर रिवर्स कर दें तो इसका मीनिंग एंड हो जाता है। ये जो साइन है ई, आपको उल्टा ई लगेगा, उसका मीनिंग होता है there exist. ये सिंबल्स को याद रखना है क्योंकि set theory में इन सिंबल्स की बहुत यूटिलिटी है। बार बार हम theory, theoretical as a terms नहीं लिखते हैं, हम सिंबल्स ही यूज करते हैं जनरली, इसलिए ये सिंबल्स को आपको समझना आना ही चाहिए और फिर आपको ये याद भी रखना है। नेक्स्ट आप देखें ये जो सिंबल है ये फॉर ऑल के लिए है, ये आपका है बिलोंग्स टू। अब बिलोंग्स टू वाले को ऐसे देखें आप कट कर रखा है ऐसे, इसका मतलब होता है does not belong to. Belong to है तो आपका ये ई टाइप का ये जो सिंबल है और इसी को क्रॉस कर रखा है, it means does not belong to. ये जो सिंबल होता है आपका ये इंप्लाइज that. दोनों साइड अगर आप देखें एरो लग गए हैं तो ये है implies and implies that. Clear है? तो ये कुछ जनरल से नोटेशंस हैं, आ, इनके सिंबल्स के मीनिंग्स आप, मीनिंग आपको पता होने चाहिए और वो आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है ऑर्डर ऑफ अ सेट और cardinal number of a set. Order of a set क्या होता है या हम कह दें कि cardinal number सेट का क्या है, तो वो देखें आप। ये simple the number of distinct, distinct means और डिफरेंट भी कह सकते हैं आप, number of distinct elements in a set are called its cardinal number और ऑर्डर। नंबर ऑफ एलिमेंट जितने भी प्रेजेंट होते हैं सेट में उसी को हम क्या कहते हैं, cardinal number. इसको डिनोट आप ऐसे भी कर सकते हैं, जैसे ए कोई सेट है तो उसके ऑर्डर या तो आप एन ए लिख दें या ओ ऑर्डर के लिए ओ ए। हमने कहा ना नंबर ऑफ डिफरेंट एलिमेंट्स, तो एन ए से भी रिप्रेजेंट होता है और इसको आप ऑर्डर भी कह रहे हैं इसलिए ओ ए से भी रिप्रेजेंट होता है ये ऑर्डर ऑफ अ सेट और cardinal number of a set. Example से समझे आप, जैसे कोई सेट दे रखा है ए, इसमें ये पाँच एलिमेंट है one three five seven nine. अगर आपको इसका cardinal number चाहिए तो सिंपल जैसे आपको बताया इसमें जो डिफरेंट एलिमेंट्स है, डिफरेंट मींस जो भी एलिमेंट होंगे वो रिपीट नहीं हो रहे हैं, तो यहाँ तो कोई भी एलिमेंट रिपीट नहीं हो रहा है, फाइव है तो इसका cardinal number भी कितना हो जाएगा फाइव।
Further if A set is this, यहाँ पर आप देखें तो वन भी टू टाइम रिपीट हो रहा है, थ्री भी रिपीट हो रहा है, तो यहाँ पे अगर डिफरेंट एलिमेंट्स की बात करें तो वो फिर से कितने हैं, वन, थ्री, फाइव, सेवन और नाइन, बाकी तो दो क्या हो रहे हैं, रिपीट हो रहे हैं। तो रिपीट हो रहे हैं उनको काउंट नहीं करना है, तो एन ए फिर से कितना हो गया, five, because repeated elements one and three are counted only once. Clear है? तो इस video में इतना ही। इस video में हमने डिस्कस किया सिंबल्स और उनका मीनिंग और cardinal number या ऑर्डर सेट का क्या होता है। video को कंटिन्यू करेंगे कुछ और नए टॉपिक के साथ। इसी टॉपिक को कंटिन्यू करने वाले हैं हम, सेट्स को ही उसमें। video के किसी भी पार्ट में अगर आपको डाउट है तो comment सेक्शन में जरूर मेंशन करें। प्रीवियस वीडियोस के लिंक के लिए आप description box और प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट video में सेट्स टॉपिक के साथ ही। Till then keep watching my videos. Thank you, thanks a lot.